हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। Welcome back to my channel. आज मैं Bengali Fish Recipe लेके आई हूँ जिसे तेल कोई कहा जाता है। इस फिश का नाम है कोई। जो लोग मेरे वीडियो को देखते हैं वो लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं वो लोग भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जब भी मैं नई नई कोई भी रेसिपी लेके आऊँगी तब आप लोगों के पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगी। रेसिपी स्टार्ट करते हैं। मछली को अच्छे से साफ़ करके धो लिए हैं और नमक और हल्दी लगा के इसको भून लिए हैं। एक कढ़ाई में 4 टेबलस्पून सरसों का तेल डाल के इसे अच्छे से गर्म करेंगे जब तक कि धुआं नहीं निकले। इसमें काला जीरा, जो कि मंगरेला भी कहा जाता है, उसे डाल दिए 1 टीस्पून। 2 हरी मिर्च तोड़ के डालेंगे। गैस का फ्लेम हाई पे है। ये सारे चीज़ें बहुत जल्दी जल्दी डालना है। 1 टीस्पून हल्दी पाउडर भी डाल देंगे।
साथ ही प्याज के पेस्ट को भी डाल देंगे। इधर मैंने 2 मीडियम साइज़ के प्याज को मिक्सी में पेस्ट बना लिए हैं और इसे भूनेंगे। और गैस का फ्लेम हाई पे ही है, इसको कंटिन्यू चलाते रहना है, नहीं तो जलने का चांस रहेगा। थोड़ा सा इसका जब पानी सूख जाएगा उसके बाद डालेंगे 2 टीस्पून धनिया पाउडर और इसे भी मिक्स करते हुए अच्छे से भूनेंगे। फ्रेंड्स, आप लोग और कौन से रेसिपी सीखना चाहते हैं कमेंट करके बताइए, तो मैं कोशिश करूँगी उसे बनाने का। इधर मैंने 2 टीस्पून जिंजर पेस्ट यानी अदरक का पेस्ट मैं डाल दे रही हूँ। इस रेसिपी में लहसुन नहीं जाएगा। प्याज 80% भुन जाने के बाद ही अदरक का पेस्ट डालना है और इसे तब तक भूनना है जब तक कि प्याज और अदरक का कच्चा स्मेल ख़त्म ना हो जाए, तब तक इसे अच्छे से भूनना है। अब इधर जीरा पाउडर 1 टीस्पून डाल दी मैंने, इसको भी मैं अच्छे से भूनूंगी। कश्मीरी रेड चिली पाउडर डाल देंगे, इससे अच्छा सा एक कलर भी आ जाएगा। गैस का फ्लेम अभी भी हाई पे है, मैं इसलिए इतना डिटेल में बताती हूँ। जो कोई भी मेरी रेसिपी देख के बनाते हैं तो बनाते वक्त उन लोगों को कोई दिक्कत नहीं हो और टेस्टी भी बने। अब मैं नमक डाल रही हूँ, आप नमक स्वाद के अनुसार डालिएगा। फ्रेंड्स, आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर कीजिएगा वीडियो को। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो मेरी बहुत सारी रेसिपी है, veg, non veg, cake, cupcake, सारी रेसिपी मैं शेयर कर चुकी हूँ अपने चैनल पे। सारे मसाले अच्छे से भून गए हैं।
मछली को डाल देंगे। सारे मछली को एक एक करके इसके अंदर डाल दे रहे हैं। अब इसमें पानी डाल देंगे। जितना आप इसका ग्रेवी चाहते हैं उतना पानी डालेंगे। इसकी ग्रेवी ज़्यादा गाढ़ी नहीं होती है,
ग्रेवी पतली ही रहेगी।
गैस के फ्लेम को 2 से 3 मिनट के लिए सिम पे रखेंगे। उसके बाद उबाल जैसे ही आ जाएगा गैस के फ्लेम को हाई कर देंगे और 2 से 3 मिनट और इसको उबालेंगे। 5 से 6 मिनट के बाद कच्चा सरसों का तेल इसके ऊपर से डाल दे रहे हैं। ये करीब 2 टेबलस्पून तेल है।
तेल को डालने के बाद 2 से 3 मिनट और उबालना है। उबालने के बाद तैयार हो गए तेल कोई। इसे स्टीम्ड राइस के साथ एंजॉय कीजिए, बहुत अच्छे लगते हैं इसे खाने में। एक बार बना के देखिए और कैसा बना मुझे कमेंट करके बताइए। बहुत ही इजी रेसिपी है और बहुत जल्दी बन जाती है। वीडियो अच्छी लगी है तो एक लाइक कर दीजिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स कैसा लगा आप लोगों को।
फेसबुक और इंस्टा में भी मुझे फॉलो कीजिए।
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए रेसिपी के साथ। Thank you for watching friends.